हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आज की वीडियो थोड़ा सा आप सभी को बताना चाहता हूं कि आपके एग्जाम कब से होने वाले हैं और सेमेस्टर तीन और पाँच और इंक्लूडिंग सेमेस्टर वन तीनों के लिए। तो थोड़ा बहुत एक मैं कैलकुलेशन कर रहा था बैठ के, तो सारी कैलकुलेशन के बाद मुझे कुछ समझ में आया, ये तो बड़ी दिक्कत वाली बात है। समझते हैं मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। चाहे बच्चा सेमेस्टर वन में हो, चाहे बच्चा सेमेस्टर तीन में हो, चाहे बच्चा सेमेस्टर पाँच में हो, यही तीन सेमेस्टर तो चलेंगे अभी, है ना, वन थ्री और फाइव। अब सर जो ये सेमेस्टर है हमारा ना, वन थ्री और फाइव, इसके अंदर देखा जाए ना तो सबसे मेन चीज और मेन पॉइंट क्या डिस्कस करने वाला है एग्जाम से रिलेटेड। तो आप ध्यान दीजिए, अगर मैं आपको बताऊं, चलिए आपके एग्जाम का एक टेन्योर थोड़ा सा टेंटेटिव आइडिया ले लेते हैं। क्या आइडिया ले लेते हैं? थोड़ा सा टेंटेटिव आइडिया। हम मान के चलते हैं कि आज 21 तारीख है और 10 दिन बचे हुए हैं हमारे इस महीने में, अगस्त में। तो एक हमारे पास अगस्त है जिसमें 10 डेज है, ठीक है। अगस्त के बाद एक हमारे पास सितंबर है जिसके अंदर हमारे पास 30 दिन है। एक हमारे पास अक्टूबर है जिसके अंदर हमारे पास 31 दिन है। एक हमारे पास नवंबर है जिसके अंदर हमारे पास 30 दिन है। और एक हमारे पास दिसंबर है, और दिसंबर में हमारे पास 30 दिन नहीं है, हमारे पास सिर्फ और सिर्फ 15 दिन है। अगर इन सभी डेज को हम काउंट कर लें तो कितने हो जाएंगे हमारे? 30, 60, 90 दिन। और 90 और 25 मैं मोटा मोटी टेंटेटिवली मान लूं एक सौ नब्बे और 25 एक सौ दस या 15 दिन होते हैं टोटल। आपका 115 दिन है, ठीक है ना, डेज एग्जाम के लिए। सर वैसे 115 दिन बहुत होते हैं एग्जाम के लिए, ठीक है। अब सर 115 दिन में आप कम से कम इसमें से 25 दिन निकाल दें। 25 दिन क्यों निकाल दिए हमने इसमें से? ये वो दिन है आपके जिस दिन आप किसी न किसी वर्क में इन्वॉल्व रहोगे इन 100 दिन में। यानी 100 दिन में आपका 25 दिन वो होता है जिसके अंदर आपको किसी शादी अटेंड, क्योंकि शादियों का भी सीजन आ जाता है जब तक नवंबर तक, तो किसी के शादी में जाना हो, या फिर हो सकता है आपको किसी के मतलब के आ, कोई भी पार्टी या फिर कोई बच्चा बीमार पड़ गया या कोई कहीं घूमने जाना हो गया, फेस्टिवल्स इतने सारे आ रहे हैं, दिवाली वगैरह, तो ये पूरा का पूरा फेस्टिवल आ रहा है, तो उसके हिसाब से मैंने 25 दिन निकाल दिया। तो मोटा मोटी आप देखेंगे इसमें से अगर हम 25 दिन निकाल दें तो 90 डेज हैं हमारे पास, ठीक है। और हमारे पास सब्जेक्ट्स कितने हैं, अगर मैं बात करूँ सेमेस्टर वन की तो सेवन सब्जेक्ट, सेमेस्टर थ्री की तो सर सेवन सब्जेक्ट, सेमेस्टर फाइव क्योंकि ये ओल्ड वाला है तो इसके अंदर आपको मिलेंगे चार और किसी में पाँच है, ऑनर्स और प्रोग्राम का पंगा रहता है, तो वैसे चार सब्जेक्ट है, ठीक है। अब हम चलो सब्जेक्ट्स को भी डिवाइड कर लेते हैं एक बार, यानी देखा जाए 90 डेज डिवाइडेड बाय सेवन सब्जेक्ट, हम एक टेंटेटिव निकाल लेते हैं कि हम हमारा नॉर्मली bcom के अंदर ना हमारा पढ़ने का कुछ स्टाइल ऐसा होता है और एग्जाम से पहले हम कुछ ऐसे पढ़ते हैं, चार दिन में ये खत्म कर लेंगे, छह दिन में ये खत्म कर लेंगे, आठ दिन में ये खत्म कर लेंगे। तो एक बार सब्जेक्ट्स को भी हम देखें तो क्या रिजल्ट आता है सर यहाँ पे, ये आएगा हमारा सात और दो यानी तेरह दिन, या आप मोटा मोटी मान लो इसे टेंटेटिव ले लेते हैं हम, आपका चौदह दिन। अब आप ये मानो आपके पास एक सब्जेक्ट के लिए चौदह दिन है, आप पढ़ोगे, और ये कभी पॉसिबल ही नहीं होता कि चौदह दिन आप एक सब्जेक्ट लगातार पढ़ पाओ, नहीं पॉसिबल होता। और चौदह दिन में आपका कोई भी सब्जेक्ट खत्म कर नहीं सकते, इस बात को भी ध्यान रखना आप, ठीक है। अब सर सैम वन वाले बच्चे अगर की बात करूं, या इसमें भी आपको फोर्टीन डेज मिलता है, हाँ सैम फाइव वाले बच्चों को थोड़ा सा ज्यादा टाइम मिल जाता है क्योंकि चार सब्जेक्ट है, वो थोड़ा सा रिलैक्स मोड पे है। लेकिन सर मैं तो सबको एक साथ लेके चलना चाहता हूं। अब सैम वन वाले बच्चों को और सैम थ्री वाले बच्चों को देखा जाए तो इनके पास कुछ टफ सब्जेक्ट हैं। सैम वन के पास फाइनेंशियल अकाउंट है, इसके साथ बिजनेस लॉ है, ये कुछ सब्जेक्ट है जो पढ़ने हैं नए, क्योंकि जब हम कॉलेज में आते हैं ना तो कॉलेज में जैसे आपके टेंथ के बाद इलेवेंथ के अंदर एकदम से आप क्या करते हो, एकदम से अरे यार ये क्या आ गया। तो इसी तरीके से सैम वन के अंदर फाइनेंस एफए जिसके अंदर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से पाला पड़ेगा उनका, बिजनेस लॉ, बाकी बिजनेस वगैरह जो भी और सब्जेक्ट है वो तो चलो नॉर्मल है, मैं इन सब्जेक्ट की बात करूँ, उसमें इनको अटेंशन भी देना है। और सब्जेक्ट अगर ये खराब गया सेम वन का परसेंटेज तो इस परसेंटेज को आपको आगे तक फॉलो करते करते टाइम निकल जाएगा, है ना। और सर सेम थ्री वाले बच्चों को मुझे बताने की जरूरत नहीं है कैसे पढ़ना है, सेमेस्टर वन में हाल अच्छे से जानते हो क्या हुआ था, सेमेस्टर टू में क्या हाल हुआ था, पेपर से पहले यार पढ़ना है, खत्म करना है, सिलेबस ही खत्म नहीं हो रहा। और इनके पास सब्जेक्ट की मैं बात करूँ तो इनके पास एफएम है कंपलसरी कोर सब्जेक्ट, और प्रोग्राम वालों के पास स्टैट्स है कोर सब्जेक्ट, और ऑनर्स वालों के पास मैथ्स है और प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग है। चलो प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग एक पल को मान लेते हैं कि वो थ्योरेटिकल आप कर लोगे, लेकिन ये दो सब्जेक्ट जो है वो आप क्या चौदह दिन में खत्म कर सकते हो? नहीं कर सकते। तो इसी को देखते हुए मैंने सोचा यार ये सिलेबस ही खत्म नहीं होगा, फिर कहानी लास्ट में ही घूम फिर के आ जाएगी कि यार फटाफट खत्म करो, फटाफट कर लो। और जब ये कहानी घूम के आ जाएगी फटाफट कर लो, फटाफट खत्म करो, मार्क्स फिर नहीं आएंगे। क्योंकि कल भी मेरे पास एक बच्चे का कॉल आया कि मेरे सर सिक्स सीजीपी आई है, अब मैं एमकॉम करना चाह रहा हूँ या एमबीए करना चाह रहा हूँ, लेकिन मैंने एमकॉम के टाइम पे मैनेजमेंट अकाउंट नहीं, मतलब ग्रेजुएशन के टाइम पे मैनेजमेंट नहीं लिया था, अब एडवांस मैनेजमेंट अकाउंट आ रहा है, अब क्या करूं? तो मैंने बोला सिंपल देखो, आपको अब bcom वाला फिर से पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि एमकॉम का या फिर एमबीए का कोई कोचिंग होता नहीं कभी भी, क्योंकि इसमें बहुत फ्यू स्टूडेंट होते हैं जो कि नहीं मिलता उनको कोचिंग उस तरीके से, ना ही कोई टेन ईयर होता है, तो वो बहुत परेशान हो रहा है। सेम कुछ बच्चे एफएम भी ऑप्शन में ले लेते हैं सेमेस्टर पांच में, उनको बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है आगे चल के, और फिर पछताते हैं। हमारा जो पता है क्या होता है, हमेशा याद रखना, शॉर्ट टर्म में बेनिफिट आपको लॉन्ग टर्म में पेन देगा, और लॉन्ग टर्म में बेनिफिट अगर शॉर्ट टर्म में आपने पेन ले लिया तो लॉन्ग टर्म अच्छा जाएगा। तो आपको थोड़े समय के लिए अपने आप को अच्छा देखना है या आगे फ्यूचर में अच्छा देखना है, ये डिसीजन आपका होना चाहिए। तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट मैंने समझाया भी है, फर्स्ट क्लास लिया तो कहाँ कहाँ काम आएगा वो बच्चों को अच्छा है। यूट्यूब में डिस्क्रिप्शन में भी उस वाले वीडियो का लिंक और मैं आई बटन में भी लिंक डाल दूंगा उसका। सर ये सब्जेक्ट पढ़ाने के लिए अगर मैं देखूं एज आ, क्योंकि मुझे पढ़ाना है और मुझे लग रहा है यार ये सब्जेक्ट इतनी जल्दी कैसे खत्म किया जाए, कैसे होगा यार, सितंबर आ जाएगा, अक्टूबर आ जाएगा, नवंबर में खत्म करना है। अगर हम एक कम से कम पंद्रह दिन पहले अगर सिलेबस नहीं खत-, खत्म करते तो बच्चा रिवीजन क्या करेगा। आप लोगों के पास तो नब्बे दिन है, मेरे पास तो बस पचास दिन ही है, मैं मान के चलो पचास से साठ दिन मान लो मेरे पास, साठ सत्तर जो भी दिन है, इन दिन के अंदर सिलेबस टोटल पंद्रह सोलह चैप्टर है फाइनेंशियल मैनेजमेंट में, उसको खत्म करना है। स्टैट्स में इतना बड़ा सिलेबस है आपका, थ्योरी वाला तो चलो I agree के थ्योरी वाला हो जाएगा, और बाकी आपको ऑप्शन में भी बहुत सारे अभी तो कॉलेज के अंदर ओपन नहीं हुए तो कैसे करेंगे। और सेम बात मैं सेमेस्टर पांच वालों के साथ कहना चाहता हूँ, चार के अंदर आपकी हालात आपको अच्छे से पता था कि भाई प्रॉब्लम आई थी लास्ट टाइम पे, अगर आपने स्टार्टिंग से नहीं पढ़ा, और एग्जाम ड्यूरेशन पे आप हर बार यही प्रॉमिस करते हो मैं 90% बच्चों की बात कर रहा हूं कि हर बार यही प्रॉमिस करता है एग्जाम वाले दिन कि यार नेक्स्ट सेमेस्टर में हम अच्छा पढ़ेंगे, और वो पेपर खत्म होते ही इस बात को भूल जाता है कि नेक्स्ट सेमेस्टर आ गया, अब अच्छा पढ़ना था, फिर सोचता है फिर बाद फिर वही। तो कहीं ना कहीं आप अपने आप को बार बार ना चीजें आपको पता होता है, कोई पेपर कभी टफ नहीं आता, पेपर आप सभी बच्चे टफ बना देते हो, कभी भी आपके नंबर कम नहीं आते, आप जानबूझ के अपने नंबर कम लाते हो, उसके पीछे कारण है, आपको पता है। अभी अभी भी आपके सभी बच्चे जितने भी वीडियो देख रहे होंगे ना, उन बच्चों को पता है कि मैं अगर अभी से नहीं पढ़ूंगा मेरे नंबर कम आएंगे, पता है पहले से, लेकिन फिर भी नहीं पढ़ रहे हैं। तो मैं तो आप सबको बस अवेयर करना चाहता हूं, और मैंने इसी को देखते हुए एफएम का मैंने रेगुलर क्लास कर दिया है, एफएम का रेगुलर, क्योंकि मुझे भाई बहुत टेंशन हो रही है कि जो बच्चे हैं, तो मैंने रेगुलर क्लास लाइव क्लास चलती है सेवन टू नाइन, मैंने आवर भी बढ़ा दिया है कि भाई इनका सिलेबस अगर मैं टाइम पे खत्म कर पाऊं तो आपके टेस्ट होने चाहिए, आपके सारी चीजें होनी चाहिए, उसके बाद आपका प्रेजेंटेशन क्या है नहीं है, सभी चीज को देखना पड़ेगा। तो सेमेस्टर पांच के बच्चे और तीन के रेगुलर क्लास मैंने फाइनेंशियल मैनेजमेंट का स्टार्ट कर दिया है, और यूट्यूब पे भी मैं वीडियो डाल रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि नहीं बोलोगे, तीन क्लासेस हमने डाल दी हैं और पहले भी कुछ क्लासेस डाली है यूट्यूब पे, वो भी डल रही है। लेकिन देखो यूट्यूब पे मैं थोड़ा डिले डालता हूँ, क्यों? रीजन सारा कन्वर्ट वगैरह का रीजन है, वो आपको अच्छे से पता है। मैं यूट्यूब पे ऑलवेज आपके सारे कमेंट्स, सारी चीजों को पढ़ता हूँ, सारी चीजों को देखता हूँ, और उसके बाद भी मैं देख रहा हूँ कि बच्चे उस पर भी एक्टिव नहीं दिख रहे हैं मुझे, क्योंकि सोच रहे हैं अभी एडमिशन नहीं हुआ, अभी कुछ नहीं हुआ। तो du का फंडा है। अब कुछ बच्चों का ये भी कहना है कि सर अगर हम सेमेस्टर वन में फेल हो गए, रिजल्ट नहीं आया ऑनर्स वालों का, सेमेस्टर टू में अगर फेल हो गए तो, तो आप किसी में भी फेल हो जाओ, आप सेमेस्टर तीन में जाओगे ही जाओगे, और पिछले पेपर को बाद में क्लियर करना होगा। सेम ऐसे बच्चा अगर सेकंड फर्स्ट ईयर में फेल, सेकंड ईयर में, ऐसा नहीं है। सीबीसीएस में आप मान लो कोई बच्चा ऐसा हो वर्स्ट से वर्स्ट सिचुएशन में दो तीन पेपर में पास है, मान लेते हैं सेमेस्टर चार में, तो सोचेगा यार पांच में कैसे जाऊंगा दोबारा। नहीं, आप सेमेस्टर पांच में आ जाओगे, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। तो ये चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट था, तो मैंने रेगुलर क्लास स्टार्ट कर दी है, यूट्यूब पे भी वीडियो डाल रहा हूँ। जो बच्चे यूट्यूब से पढ़ना चाहते हैं वो यूट्यूब पे पढ़ें, मैं वीडियोस डाल रहा हूँ, लेकिन आप एक्टिव होके रजिस्टर मेंटेन करें सारी चीजों को, ये नहीं कि बस देखा हाँ आ गया, क्योंकि यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे कंफ्यूजन भी क्रिएट होता है, क्योंकि अदर्स एड्स हैं, बहुत सारी चीजें हैं। मतलब पता है क्या, जो एक एजुकेशन है या फिर आप कोई भी अच्छा काम करने जाओ तो वहां पे डिस्ट्रैक्शन अगर हो ना तो अच्छा नहीं होता।
और मेरा मानना है कि जिसने bcom, मैं हर बार बोलता हूं, जिसने bcom बहुत अच्छे से किया हो, bcom बहुत अच्छे से किया हो, नो नीड टू आगे उनको पढ़ने में बस आपको एग्जाम के फीस का इंतजाम करना है, बाकी स्टडी में आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, चाहे कितने हायर से हायर एजुकेशन में चले जाओ, पर ढंग से, जैसे अभी से पढ़े हुए एक एक चीज पढ़ो। आप पढ़ते हो एग्जाम के लिए तो आपको जो बेनिफिट मिलता है ना, ग्रेजुएशन के बाद जॉब नहीं मिलते क्योंकि आपने पढ़ाई अच्छे से नहीं की, आप अच्छे से जानते हो। आप अपने मन के ऊपर हाथ रख के वो देखो क्या आपने जेन्युइनली स्टडी के साथ फेयरली आपने काम किया है, पढ़ाई करा है, पूरे पूरे टॉपिक्स पढ़े हैं, पूरे चीजों को अच्छे से पढ़े हैं। आप अपने मन से पूछ लीजिए, आपको रिजल्ट खुद पता चल जाएगा। तो कहाँ से जॉब मिलेगी आपको आफ्टर ग्रेजुएशन? नहीं मिल सकती जॉब, क्योंकि वहां पे चीजें आपके मन में एक डर रहता है, यार तब तो हो गया था। काफी बच्चों से पूछता हूँ, यार वो तो पता ही नहीं चला कैसे हो गया, वो आया था पेपर इधर उधर से कर दिया हो गया था। तो ये प्लीज आप अपने लाइफ में मत करें, क्योंकि आप अगर अभी एक्टिव हैं, अभी रहेंगे तो आपका लाइफ आगे चल के बहुत अच्छा हो जाएगा। अगर अगर आपने तीन साल तो है ग्रेजुएशन के, तीन साल की लापरवाही आने वाले तीस से चालीस साल आपको भुगतना पड़ सकता है। और तीन साल की ईमानदारी आपको होता है ना एक बार, जैसे कि ट्वेल्थ में आपने मेहनत की है, वही मेहनत अब दोबारा चाहिए ट्वेल्थ वाला। हाँ, सेमेस्टर वन का भी मैंने बैच स्टार्ट नहीं किया, बहुत जल्दी मैं बैच स्टार्ट कर दूंगा। तीन का हो चुका है और सात का हो चुका, पांच का हो चुका है। तो मैं बस आपको अवेयर करना चाहता था कि सर हमारे पास बहुत फ्यू टाइम्स बचे हैं। टेन ईयर वगैरह भी मार्केट में इस वीक में अभी मैं बात करूंगा, आप ये वीडियो शूट करने के बाद मैं जाता हूँ, देखता हूँ कितना काम हो गया उसके ऊपर, वो भी आ जाएगा। बुक्स वगैरह मैंने बता दिया है कि इसके लिए कौन से बुक्स लेने हैं, आरपी रस्तोगी मार्केट में अवेलेबल है, जिसको नहीं मिल रहा आप हमारे एप्लीकेशन पे जाके हम उस वीडियो का लिंक दे देंगे, अमेजन पे जो मिल रहा है सही बुक आप वहां से बाय कर सकते हैं। तो होपफुली आपको थोड़ा क्लियरिटी मिला होगा कि भाई टाइम वेस्ट नहीं करना, यूज योर टाइम और प्रॉपर टाइम यूज करें, क्योंकि हमें जो है टाइम वेस्टिंग का मतलब ये नहीं कि आप तो घूमने जा रहे हो टाइम, वो अगर आप कहीं घूमने जा रहे हो तो ये टाइम यूटिलाइज है। आप समझिए बात को, अगर मैं कहीं घूमने जा रहा हूं या फिर मैं कोई काम करवा रहा हूं या फिर मैं पेरेंट्स के साथ पेरेंट्स की हेल्प कर रहा हूं, किसी के घर पे अगर गर्ल्स है घर पे वो अपनी मम्मी की हेल्प कर रही है, तो that is not your wasting time, that is your utilization of time. और इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ये भी आपके जिंदगी में लर्निंग होना चाहिए। वेस्टिंग टाइम है मोबाइल पे, या फिर हम घंटों घंटों बैठ तक बैठ के सोचते रहते हैं अब करेंगे अब करेंगे अब करेंगे, फिर रात को सोने से पहले हम सोचते रहते हैं कल से पढ़ाई करेंगे, अभी कुछ पता नहीं चल रहा, आगे चल के जॉब मिलेगी नहीं मिलेगी। सब छोड़ दीजिए सर। आपके ना, आप अगर जिस चीज के पीछे जैसे सोचेंगे ना कि जॉब मिलेगी तो आप दो साल की फ्यूचर प्लानिंग नहीं कर सकते, ठीक है। तो मेरा बस यही कहना है कि भाई अलर्ट हो जाइए। आप जिन बच्चों को कोर्स में ज्वाइन करना है कोर्स में, जिन बच्चों को यूट्यूब से पढ़ना है पढ़ना।
ओवरऑल मेन ऑब्जेक्टिव है आप स्टडी स्टार्ट कर दीजिए, नहीं तो आगे चल के फिर आपको प्रॉब्लम होगी। और पेपर पास हो जाना आपके काबिलियत का कोई प्रमाण नहीं होता। मैं, मेरा मानना है पर्सनल, आप अगर कोई पेपर पास कर लेते हो इसका मतलब बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि आपको बहुत अच्छे से चीजें आती है, और जो बच्चा पेपर पास नहीं करता इसका मतलब ये भी नहीं है कि वो नालायक है। मेरा मानना है, मैं तो चीजों को फैक्ट्स पे जानता हूँ कि आपने पढ़ी है सारी चीजें तो फैक्ट्स हैं। तो आप अगर अच्छे से पढ़ते हो तो आगे चल के ग्रेजुएशन के बाद मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज ओपन हो जाएंगे। मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा आफ्टर ग्रेजुएशन क्या करना चाहिए। अगर आप नहीं पढ़ोगे तो सारे अपॉर्चुनिटीज आपके लिए क्लोज हो जाएंगे। तो बस इतना ही बोलना था। थोड़ी वीडियो लंबी हो गई है इससे, क्योंकि आजकल शॉर्ट्स आते आते हर किसी को एक मिनट में सब कुछ चाहिए, तो नॉट अ पॉसिबल कि एक मिनट में कुछ भी हो जाता है, ऐसा पॉसिबल नहीं है। चीज़ों को सीखने के लिए आपको थोड़ा टाइम भी स्पेंड करना पड़ेगा। तो थैंक यू सो मच। अगर आपको लगता है, फिर से मैं अगेन कहूँगा कि भाई हमें पढ़ना चाहिए, तो कमेंट में लिखिए, आप कमेंट में लिखिए, मैं देखता हूँ, देखना चाहता हूँ कितने बच्चे कमेंट में लिखते हैं कि सर आई एग्री कि मैं अब स्टडी स्टार्ट कर दूंगा। ये जरूर मैं आप सभी के कमेंट देखूंगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।